Hello everyone, welcome to EduWorld. मैं हूं आपका Physics टीचर सागर सिंह और आज से और आगे से सारे लेक्चर्स में Physics मैं ही आपको पढ़ाऊंगा। हमारे लेक्चर्स और हमारे बैचेस जो हैं वो ट्वेंटी जून से चालू हो रहे हैं for eleventh and twelfth, NEET, JEE and cbse। आज हमने, अ, एक नॉर्मल सा बेसिक सा Physics पे वीडियो बनाया है। अ, बिल्कुल फॉर्मूलाज नहीं होंगे, बिल्कुल डेफिनेशंस नहीं होंगे। आप ऑलरेडी टेंथ पढ़ के आए हो और ये वीडियो भी टेंथ से पढ़ के जो इलेवेंथ में जा रहे हैं उन लोगों के लिए है। ये सिर्फ उस चीज उन लोगों के लिए है और उन लोगों को समझाने के लिए है कि आप टेंथ से इलेवेंथ में जब साइंस पढ़ने जाएंगे तो क्या-क्या चीजें चेंज होंगी और आपको पढ़ने के तरीके में क्या डिफरेंसेस लगेंगे। और वो सबसे मेजर डिफरेंस जो है Physics में वो ये है कि आपको Physics को बेसिक लेवल से समझना होगा और फिर उसको धीरे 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 एडवांस लेवल तक ले जाना होगा ताकि आप JEE, NEET और ऐसे सारे एग्जाम इजीली क्लियर कर पाए। अगर आप इन कंसेप्ट को बहुत बेसिक लेवल पे अच्छे से समझ लेते हैं तो आपको आगे जाके सारे चैप्टर्स के कॉम्प्लिकेटेड कंसेप्ट्स भी इजीली क्लियरली समझ जाएंगे। तो हम आज जो ट-, ट-, चैप्टर लाए हैं या टॉपिक लाए हैं जो, वो है Concepts of Motion. Motion हमेशा, और आप नाइन्थ स्टैंडर्ड से इसे पढ़ते आ रहे हैं कि motion ये होता है, motion वो होता है, motion ऐसे होता है, ये सारी चीजें आपने किताबों में पढ़ी। लेकिन अगर आपसे ये पर्सपेक्टिव पूछा जाए कि आप मुझे समझाएं तो ये आप डेफिनेशन और फॉर्मुलेज के रिस्पेक्ट में समझा सकते हैं। बेसिक लेवल पे समझने के लिए आज ये वीडियो है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Concepts of Motion. Motion जो है अगर आप देखते हैं तो वो काफी इजीली एक्सप्लेन भी किया जा सकता है और बहुत कॉम्प्लिकेटेड तरीके से भी एक्सप्लेन किया जा सकता है। बट हम ये कोशिश करेंगे कि आपको जितने सिंपल, जितने रियल लाइफ एग्जांपल से एक्सप्लेन कर पाए, इस, अ, इस क्लास में उस चीज को एक्सप्लेन किया जाएगा। Motion है क्या, और आपने हमेशा इस चीज को, आपने हमेशा इस चीज को देखा भी है, पढ़ा भी है, डेफिनेशन देखे हैं, और डेफिनेशन जो पढ़ी है वो ये है कि motion is change of position with respect to time. और ये सारी चीजें हमेशा डेफिनेशन पढ़ी है, डेफिनेशन लिखी है, डेफिनेशन के नंबर भी मिले हैं, लेकिन इस चीज को समझना जरूरी है कि ये change in position with respect to time क्या है, क्योंकि जैसे ही आप इसे चेंज करते हैं दूसरी चीज जो आ जाती है वो आ जाती है what is rest. क्योंकि किसी भी motion को समझने के लिए पहले ये समझना है कि रेस्ट क्या होता है। और अगर आप उसे डेफिनेशन के फॉर्म में जैसे पढ़ा गया है उसे देखते हैं तो बोलता है body is said to be at rest when there is no change in the position with respect to time.
So if there is no change in the position with respect to time, the body is at rest. फिर से नहीं समझा, नाइन्थ में भी नहीं समझा था, अभी भी वही दिक्कत है कि वो चीजें नहीं समझी। हम समझेंगे अभी, ये डेफिनेशन वही है जो तुमने पढ़ी थी, लेकिन हमें इससे नहीं सीखना है, हमें सीखना है और बेसिक लेवल पे जाके कि ये कहानी कहती क्या है। तो उस कहानी को समझने के लिए हम थोड़ा और आगे चलते हैं। तो motion इतना कॉम्प्लिकेटेड है क्यों? हम इसे अलग से लेक्चर वाइज समझ के इन चीजों को क्लियर करने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? तो पहली चीज तो हमें ये समझनी है कि motion इतना कॉम्प्लिकेटेड है क्यों, फ्रेम ऑफ रेफरेंस की वजह से। फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो है, अगर आप आ, कोई भी बड़ी किताब उठा लेंगे तो उसमें उसके अलग-अलग डेफिनेशंस है, अलग-अलग एक्सप्लेनेशंस है जो सारे सही हैं। लेकिन जैसे मैंने कहा कि हम डेफिनेशंस और फॉर्मुलेज पे नहीं जा रहे हैं, हम ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर हमें समझना है या हमें सिर्फ ये चीज बतानी है कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है, तो वो क्या होता है। तो सिंपल वर्ड्स में it is nothing but perspective. Perspective ये तो सबको पता है, पर्सपेक्टिव मतलब मैं कैसे चीजों को देखता हूं, ये पर्सपेक्टिव है। तो पर्सपेक्टिव से Physics का क्या रिलेशन? मैं कैसे चीजों को देखता हूं, ये तो फिलोसफी चलेगी, फिलोसफी नहीं जाना है, हमें वापस आना है, हमें Physics में रहना है, हमें Physics में ये सोचना है कि पर्सपेक्टिव क्या होता है Physics में। ये देखिए, ये एक बस है, बस में लोग बैठे हैं, सभी काफी खुश भी हैं। तो ये जो बस है ये मेरा फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, मैं इस बस में बैठा हूं, मेरे आसपास जो लोग हैं वो भी बैठे हैं और सारे के सारे बैठे हैं। तो मुझे लग रहा है कि भाई देयर, जो हमने डेफिनेशन देखा था उसने बोला भाई चेंज नहीं हो रहा है, अगर टाइम के रिस्पेक्ट में पोजीशन चेंज नहीं हो रही है तो ये सारे रेस्ट पे हैं। तो मेरे लिए जो भी मेरे आसपास बैठा हुआ है बस में वो रेस्ट पे है। मैं पहुँच रहा हूँ बस स्टॉप पे, इस बस स्टॉप पे मुझे उतरना है, मैं पहुँचा, मैं इस बस स्टॉप पे उतर गया। अब ये फर्स्ट फ्रेम ऑफ रेफरेंस बन गया मेरे खुद का फ्रेम ऑफ रेफरेंस यहां पे। सो अब ये जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, ये जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, ये बन गया मेरा फ्रेम ऑफ रेफरेंस। अब मैं यहां खड़ा हूं। अब जो लोग मेरे साथ बैठे थे, जो लोग मेरे साथ बैठे थे, जो रेस्ट पे थे हमारे लिए, अब मुझे वो चलते हुए दिख रहे हैं। और जब मैं बस में बैठा था, जब मैं यहां बैठा हुआ था, हाँ मैंने चश्मे नहीं पहने लेकिन तो भी मैं यहां बैठा हुआ था, तो मेरे लिए ये सारे लोग मेरे लिए motion में थे क्योंकि मैं उनकी तरफ जा रहा था। तो ये सारे जो लोग थे मेरे लिए motion में थे, ये सारे जो बैठे थे ये मेरे लिए रेस्ट पे थे। जैसे ही मैंने अपना फ्रेम ऑफ रेफरेंस चेंज किया, जो लोग रेस्ट पे थे वो motion में हो गए और जो लोग motion में थे वो रेस्ट पे हो गए। अब ये चीज और कॉम्प्लिकेट होगी, इसे और कॉम्प्लिकेट करना पड़ेगा समझने के लिए कि सिंपल क्या होता है। समझो कि अब मैं आ गया अर्थ के फ्रेम से बाहर, मैं स्पेस में खड़ा हूं और अर्थ पे ये बस भी है और ये बस स्टॉप भी है, और जो बिल्कुल मूव नहीं कर रहे थे अब वो सब के सब मूव कर रहे हैं, ये भी मूव कर रहे हैं, ये भी मूव कर रहे हैं।
अब कौन सही है? जब मैं इसके फ्रेम ऑफ रेफरेंस में अर्थ से बाहर गया तब सही था, जब मैं बस में बैठा था तब सही था, या जब मैं बस स्टॉप से उतर, बस से उतर के बस स्टॉप पे खड़ा था तब सही था? अगर आप Physics को पूछें तो Physics तो बोलता है भाई तीनों सही है, लेकिन ये हमें नहीं समझ आता ना। हमारी समझ में ये है कि भाई ये तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज है, मैं कैसे डिसाइड करूंगा कि मैं किस फ्रेम ऑफ रेफरेंस में motion देखूं। इसीलिए, इसीलिए हम कहते हैं कि motion इज कॉम्प्लिकेटेड। इसीलिए ये चीज बार-बार रिपीट होती है, बार-बार हम इस चीज का डिस्कशन करते हैं कि motion इज कॉम्प्लिकेटेड। ओके, चलो, तो हमने तीन फ्रेम ऑफ रेफरेंस देखे, तीनों से ये समझ में आया कि जब भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस चेंज होगा तब हमारे जो motion की डेफिनेशन है, motion की डेफिनेशन है कि हम इस चीज को मूव करते हुए देख रहे थे, अब suddenly frame of reference change हो गया, हमारा motion अब नहीं हो रहा। हमने फिर फ्रेम ऑफ रेफरेंस चेंज किया, जो नहीं मूव हो रहा था फिर मूव करने लग गया। इस कॉम्प्लिकेशन को हटाने के लिए पहला काम हम ये करते हैं, पहला काम हम ये करते हैं कि ये समझते हैं कि ये गाड़ी जो है इज इट मूविंग अवे और मूविंग टूवर्ड्स। अब बोलोगे सर आधा अधूरा क्वेश्चन पूछते हैं, मूविंग अवे भी बताया, मूविंग टूवर्ड्स बताया, ये तो बोले ही नहीं कि किस तरफ। कहानी यही है, किस तरफ। हमने अभी देखा कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या कर रहा है। फ्रेम ऑफ रेफरेंस ये बता रहा है कि मैं कहां पे हूं और उसके रेस्पेक्ट में कौन सी चीज हो रही है। फ्रेम ऑफ रेफरेंस की कहानी यहां पे बहुत दिक्कत दे रही है। मैं चला गया हूं स्पेस में, स्पेस में मेरे आसपास कोई भी चीज नहीं है। हाँ मुझे पता है स्टार्स है, लेकिन जब आप गाड़ी में चलोगे तो स्टार्स को चलते हुए नहीं देख पाओगे, इतनी तेजी नहीं है आपके पास। लेकिन जब आप स्पेस में हो और ये गाड़ी चल रही है तो इसे नहीं पता ये चल रही है कि नहीं। इसे इसलिए नहीं पता है क्योंकि अब इसके पास कोई फ्रेम ऑफ रेफरेंस नहीं है। हाँ ये फील कर सकता है, ये फील करेगा कि चल रही है, लेकिन Physics फीलिंग्स पे नहीं चलती, Physics चलती है लॉजिक पे। और इसका लॉजिक बोलता है भाई कुछ भी मूव होता नहीं दिख रहा है, मतलब शायद motion नहीं हो रहा होगा, मुझे ऐसी फील हो रहा होगा। तो ये प्रॉब्लम तो बहुत बड़ी है इसके लिए। फिर हमने बोला एक काम करते, तुम्हारे जो दोस्त बस स्टॉप पे खड़े थे उनको लाके खड़ा कर देते। अब ये बोलता है अब मैं बता सकता हूं, I am moving towards them, और हमारा क्वेश्चन अपने आप आंसर हो जाता है जो तुम्हें लग रहा था इनकम्प्लीट है। इनकम्प्लीट नहीं है, इनकम्प्लीट इसलिए नहीं है क्योंकि जब आप टूवर्ड्स और अवे बताते हो तो आप एक रेफरेंस फ्रेम के रेस्पेक्ट में बताते हो, आपको एक रेफरेंस पॉइंट चाहिए। रेफरेंस पॉइंट ये बताएगा आपको कि आपका फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो है वो क्या है। अब रेफरेंस पॉइंट क्या है? Reference point, a point with respect to which change of position is described is called the reference point. Change of position जब भी आप डिस्क्राइब करेंगे आपको हमेशा एक रिक्वायरमेंट लगेगी कि आप चेंज ऑफ पोजीशन किसके रेस्पेक्ट में बता रहे हैं, और वही हमारा रेफरेंस पॉइंट है। अब ये तो प्रॉब्लम है ना, इस प्रॉब्लम को थोड़ा और बढ़ाते हैं। ये देखिए बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा डायग्राम है, लेकिन इसको बहुत सिंपल करके समझते हैं। ये कहता है यार मेरी गाड़ी जो है ना वो बिल्कुल एडवांस्ड है, उसको अभी जाना है ऐसे।
तो वो एक्स में आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे चल रही है आराम से। इसका मूड हुआ तो मैं लेफ्ट राइट भी जा सकता हूं, जिसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। और सबसे अच्छी बात यह है कि क्योंकि मैं स्पेस में हूं तो मैं ऊपर नीचे भी जा सकता हूं। और ये सारे जो motion है या ये सारी जो मूवमेंट है वो डिपेंड करेगी कि आपने रेफरेंस पॉइंट यहां चूज किया था, यहां चूज किया था, यहां चूज किया था या यहां चूज किया था। और सबके अकॉर्डिंगली सारे के सारे जो, अ, रेफरेंस पॉइंट है वो सारे के सारे सही होंगे। कोई ये नहीं बोल सकता कि मेरा पॉइंट ऑफ व्यू सही है और तुम्हारा गलत। तो ये रेफरेंस पॉइंट बहुत तकलीफ दे रहा है, ये motion को समझाने की जगह हमें कंफ्यूज कर रहा है कि motion क्या होता है। तो हम क्या करते हैं, हम बोलते हैं हम motion के भरोसे नहीं है, हम चलते हैं what if, what happens if there is no frame of reference, या फ्रेम ऑफ रेफरेंस ही नहीं है। ठीक है, मैं स्पेस में खड़ा हूं, ठीक है, चलो मुझे स्पेस में पहुंचा दो, मैं खड़ा हूं यहाँ पे, ठीक है, और मुझे मूड हुआ वॉक करने का, मैं वॉक कर रहा हूं, मैं वॉक कर रहा हूं, मुझे फील हो रहा है कि मैं वॉक कर रहा हूं, मुझे कंटिन्यूअसली फील हो रहा है वॉक कर रहा हूं, लेकिन मुझे पता नहीं चल रहा है कि मैं वॉक कर रहा हूं कि नहीं। क्यों नहीं है? इस प्रॉब्लम की वजह से। ये चीज जो है ये मुझे बताती थी कि मैं वॉक कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं। सिंपल सी बात है ना कि अगर इस आदमी को यहां एक आदमी दिख जाए, मुझे एक आदमी दिख जाए, तो मुझे पता है अरे यार मैं इस आदमी की तरफ जा रहा हूं, और मुझे पता है कि मैं यहां चलते जाऊंगा तो मैं यहां पहुंच जाऊंगा। लेकिन जैसे ही ये आदमी गायब हो जाता है, फिर ये एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो मैं, मुझे फिर से वही प्रॉब्लम है कि यार मैं चल तो रहा हूं लेकिन मुझे फील भी हो रहा है मैं चल रहा हूं, लेकिन मुझे पता नहीं है कि मैं चल रहा हूं। और Physics फीलिंग पे नहीं चलता, लॉजिक पे चलता है। लॉजिक कहता है कि ये मूव नहीं कर रहा, ठीक है। तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस का होना तो हमें ये क्लियर हो गया कि जरूरी है। अगर फ्रेम ऑफ रेफरेंस ना हो, जैसे हम स्पेस में देख रहे हैं, तो हमें फील होगा कि हम motion कर रहे हैं, लेकिन हम ये बता नहीं पाएंगे कि हम motion कैसे कर रहे हैं, कहां कर रहे हैं, कब कर रहे हैं। और उसी के साथ हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है कि अगर ये बस स्टॉप वाले आदमी हर जगह पहुंच जाते हैं, ये बस स्टॉप वाले जो आदमी है इनको मैंने खड़ा कर दिया यहाँ पे, ठीक है, और मैं इनको खड़ा करके स्पेस में छोड़ चुका हूं, ये यहीं पड़े रहेंगे, ठीक है। लेकिन अगर ये यहीं खड़े हैं तो कुछ नहीं चेंज हो रहा, ये ऐसे ही खड़े रहेंगे लाइफ टाइम, कुछ नहीं चेंज होगा। कुछ तो चेंज होगा ना। जो चीज चेंज होगी वो है टाइम। टाइम को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप रेस्ट पे हो, कि आप मोशन में हो, कि आप चल रहे हो, कि आप बैठे हो, वो अपने हिसाब से चलता रहेगा। चाहे आप खड़े रहो, और ये लाइफ टाइम बस के लिए खड़े रहेंगे तो भी टाइम चलता रहेगा और टाइम आगे आगे जाता रहेगा। तो इज एनीथिंग चेंजिंग? ऑब्वियसली कुछ भी नहीं करोगे तो भी टाइम चेंज हो रहा है, आप खड़े रहो वहां जितनी देर खड़े रहना। तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि अब मैं दो गाड़ियों को उठा लाया, दो गाड़ियां जो है वो चल रही हैं, अभी भी बस स्टॉप वाले लोग बेचारे खड़े हैं, उनकी बस आई नहीं है अभी तक, वो देख रहे हैं गाड़ियां आ रही है जा रही हैं। अब सवाल ये है कि जो हमने टाइम के बारे में सीखा कि टाइम चेंज हो रहा है, टाइम चेंज हो रहा है, हमें ये समझ गया, लेकिन क्या टाइम इसके मोशन में कोई फैक्टर है? क्या जरूरी है कि time just because time change हो रहा है it will also be a factor कि ये चीज मूव कर रही है कि नहीं? और अगर आप यहां नोटिस करो तो यहां पे दो चीजें एक साथ हो रही हैं। दो चीजों में पहली चीज है चेंजिंग पोजीशन जो गाड़ियों की हो रही है, और सबसे अच्छी बात यह देखो हमारे पास फिर से reference frame है। reference frame ये है कि भाई ये लोग खड़े हैं, ये लोग देख रहे हैं, गाड़ी इनके हिसाब से या तो इनके नजदीक आ रही है या तो दूर जा रही है। तो ये ऑलरेडी हमारे क्वेश्चन को आंसर कर चुके हैं कि एम आई मूविंग अवे और एम आई मूविंग टुवर्ड्स। ये वाली टुवर्ड्स जा रही है, वो वाली दूर जा रही है। लेकिन चेंजिंग पोजीशन और चेंजिंग टाइम दोनों हो रहे हैं, और हमें यह समझना है कि ये दोनों जब साथ में होंगे तो ये मोशन को कैसे अफेक्ट करेंगे, क्योंकि जब ये खड़े हैं तो इनकी टाइम घड़ी टिक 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 बज रही है, घड़ी चलती जा रही है, और ये गाड़ियां भी जो है वो आ रही हैं और जा रही हैं। पोजीशन भी चेंज हो रहा है, टाइम भी चेंज हो रहा है, लेकिन अभी तक हमारे पास में इसका कोई कनेक्शन नहीं है विद मोशन। अब हम समझेंगे एक और फैक्टर विच इज वेलोसिटी। हाँ मुझे पता है आपको पता है वेलोसिटी क्या होती है, लेकिन जब हम बेसिक में ही जा रहे हैं तो हम सबको बिल्कुल बेसिक से सीखेंगे, हम कॉम्प्लिकेट नहीं करेंगे चीजों को। वेलोसिटी, वेलोसिटी कहता है कि यार मेरे वेलोसिटी जो है ना वो है change in position per unit time. बहुत कॉम्प्लिकेट हो गया, फिर से डेफिनेशन में चले गए, डेफिनेशन नहीं सीखना है बिल्कुल मत सीखो, कोई जरूरत नहीं। ये कहता है कि यार ये लोग हैं, ये गाड़ी चल रही है और मैंने लगा दिया इसमें मीटर, और मीटर लगाते ही मुझे पता चलने लग गया कि भाई ये गाड़ी जो है ना वो हर एक सेकंड में 10-10 मीटर कवर करती जा रही है। पहले 10 सेकंड में इसने ये 10 मीटर कवर किए, फिर 10 सेकंड में इसने ये 10 मीटर कवर किए, और नेक्स्ट 10 में ये करके वो घर पहुंच गया। अब इन 10 मीटर के कन्वर्जन्स, इन 10 मीटर को अगर हम देखते हैं तो हर एक सेकंड में 10 मीटर कवर कर रहा है। अब ये सोचो अगर एक और गाड़ी होती ऐसी ही, लेकिन वो 10 मीटर की जगह 10 मीटर की जगह 5 मीटर कवर कर रही होती हर एक सेकंड में, तो क्या दोनों का motion सेम है? दोनों सेम चल रही है? बिल्कुल। कुछ भी बोल रहे हो यार, कैसे सेम चल रही है? ये बेचारा तीन सेकंड गाड़ी चलाता है, तीस मीटर पहुँच जाता है, दूसरी वाली गाड़ी चलाता है तीन सेकंड में पंद्रह ही मीटर पहुँच पाता है। अगर ये दोनों पोजीशन भी चेंज कर रहे हैं, टाइम भी चेंज कर रहे हैं, लेकिन तो भी motion अगर डिफरेंट है तो वो motion डिफरेंट है वेलोसिटी की वजह से। वेलोसिटी ये बताता है कि आप हर सेकंड में कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रहे हैं। हाँ, मुझे पता है स्कूल में डिस्प्लेसमेंट सिखाया गया था, लेकिन वापस बेसिक पे आओ। डिस्प्लेसमेंट जब सीखना होगा तब कोर्स में सीखेंगे, अभी हम ये सीखेंगे कि डिस्टेंस के रिस्पेक्ट में क्या हो रहा है। हर एक सेकंड में जितना डिस्टेंस कवर होगा वो आपकी वेलोसिटी है। सिंपल टर्म्स में पहली वाली गाड़ी की वेलोसिटी है 10 मीटर पर सेकेंड और जो दूसरी वाली गाड़ी है वो चल रही है 5 मीटर पर सेकेंड। फिर से बहुत ज्यादा डेफिनेशन हो गए, लेकिन सिंपल टर्म में समझो ना, ये कह रहा है यार एक सेकंड में 10 मीटर जाऊँगा, ये बोलता है मैं एक सेकंड में 5 ही मीटर जाऊँगा। और हमने कहा भी यही कि भाई change in position per unit time, unit time मतलब एक सेकंड ले लो और उतने में जितना मैं चल जाऊँ वो मेरी वेलोसिटी है। तो हमें ये समझ गया कि अगर, अगर गाड़ी मूव कर रही है या पर्सन मूव कर रहा है तो उसकी पोजीशन भी चेंज हो रही है और उसका टाइम भी चेंज हो रहा है। टाइम और पोजीशन दोनों जब चेंज हो रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि हर चीज जो टाइम और पोजीशन चेंज करेगी उन सबका motion सेम होगा। सेम क्यों नहीं होगा? क्योंकि वेलोसिटी है। वेलोसिटी बोलती है भाई ऐसा नहीं हो सकता, तुम्हें ये बताना पड़ेगा कि तुम कितना डिस्टेंस जा रहे हो कितने टाइम में। हमने बोला यार हम एक एक सेकंड ही चल रहे हैं, लेकिन एक गाड़ी मेरी 10 मीटर चलती है एक सेकंड में और एक गाड़ी 5 मीटर, और उससे हमें पता चल गया कि दोनों गाड़ियों का पोजीशन और टाइम चेंज होने के बाद भी इनके motion जो है वो अलग-अलग हो सकते हैं बिकॉज ऑफ वेलोसिटी। अभी इसमें और एक चीज है, ये देखिए, ये गाड़ी चल रही है। हाँ मैं काफी सारी गाड़ियाँ रखता हूँ, सारी गाड़ी अलग-अलग है। तो ये वाली जो गाड़ी है ये कहती है कि भाई फिर से वही कहानी है कि इसकी स्पीड जो है गाड़ी की वो है 5 मीटर पर सेकेंड। फिर से कहानी याद करो, ये कह रहा था कि यार 5 मीटर पर सेकेंड का मतलब है कि ये जब एक सेकेंड चलेगी तो 5 मीटर होगा, फिर एक सेकेंड चलेगी तो फिर 5 मीटर होगा, फिर एक सेकेंड चलेगी तो फिर 5 मीटर होगा। क्या ऐसी motion हो सकता है? ऐसा नहीं हो सकता।
क्योंकि हमारे पास एक ऑप्शन है ना फास्टर और स्लोअर का। अच्छा, फास्टर और स्लोअर नहीं समझ रहा, छोड़ दो, वापस आ जाओ, डायग्राम देखो। ये वाली जो गाड़ी है ना, ये थोड़ी एडवांस्ड है। ये कहती है कि भाई मैं हर एक सेकंड में ना अलग-अलग डिस्टेंस चलूंगी। सेम गाड़ी है, उसमें तुम चला रहे हो, लेकिन पहले सेकंड में वो चली 3 मीटर, दूसरे सेकंड में चली वो 6 मीटर्स और आखिरी सेकंड में चली 9 मीटर। अब ये बेचारी कंफ्यूज्ड है, ये बोली यार मैं एक एक सेकंड चली और मेरे पास में आ गया 5 मीटर, 5 मीटर और 5 मीटर। इसने चालू किया था मेरे से पीछे, मैं 3 मीटर, जब तक मैं 5 मीटर कवर की थी तब तक इसने 3 ही मीटर किया था, लेकिन जब मैं एंड तक पहुंची 3 सेकेंड्स के, तो ये वाली जो गाड़ी है ये 18 मीटर चल गई और मैं अभी तक 15 मीटर पे हूं। अब अगर मैं ये पूछूं कि ये गाड़ी फास्टर है या ये गाड़ी फास्टर है, तो हमारे लिए तो ये गाड़ी फास्टर है भाई। ये बोल रही है भाई मैं 18 मीटर पहुंचा दूंगी तुम्हें 3 सेकंड में, और ये बोल रही है मैं 15 मीटर ही पहुंचाऊंगी। तो क्यों, वाई इज समथिंग फास्टर और स्लोअर, ये तो समझना पड़ेगा ना। सेम गाड़ी है, टायर वायर भी है, उसमें कोई जेट प्रोपल्शन भी नहीं है, नॉर्मल गाड़ी है, लेकिन ये तो आगे भाग गई। और अगर आप इसमें देखो तो यहां पे तीनों केस में अगर आप वेलोसिटी चेक करते हो तो 5 मीटर पर सेकंड है, लेकिन अगर आप वही वेलोसिटी यहां चेक करते हो, क्या क्या बताया था, एक सेकंड में जितना डिस्टेंस जाएगा वो वेलोसिटी है। ये गई 3 मीटर, पहले सेकंड में आ गया 3 मीटर पर सेकंड, फिर नेक्स्ट एक सेकंड में गई 6 मीटर, ये, ये आ गया, ये आ गया 6 मीटर पर सेकंड, 6 मीटर पर सेकंड यहां दिख रहा है हमें, और यहां दिख रहा है हमें 9 मीटर पर सेकंड। तीनों चीजें अलग-अलग हैं। तो हम एक चीज, दो तीन चीजें पहले देखते हैं, फिर देखेंगे कि क्या हुआ। पहली चीज ये हमें दिखी कि ये गाड़ी चालू हुई 3 मीटर पर सेकंड पे और एंड हुई 9 मीटर पर सेकंड पे, मतलब इसकी वेलोसिटी बढ़ गई। ये बेचारी तो 5 मीटर पर सेकंड से चालू हुई थी, 5 मीटर पर सेकंड से चलती जा रही है, तो ये फास्ट हुई ना। और यही मैंने सवाल भी पूछा तुमसे कि यार how do I go faster and slow, मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं फास्ट हूं कि स्लो हूं। तो हमने एक और टर्म डिसाइड किया, एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन बोलता है कि भाई चे-, एक सेकंड में वेलोसिटी कितनी चेंज होगी, एक सेकंड में वेलोसिटी कितनी चेंज होगी, वो हमारा हो जाएगा एक्सेलरेशन।
और एक्सेलरेशन चेंज होने की वजह से इसकी वेलोसिटी जो बदलती गई, 3 metre per second, 6 metre per second and 9 metre per second, इसी की वजह से वो गाड़ी जो पीछे से चालू करी थी इससे तेज उसने उसको 18 मीटर्स कवर कर दिए, जबकि दोनों का टाइम जो है वो एग्जैक्टली सेम है। तो हमें एक चीज तो पता चल गई कि फास्टर और स्लोअर कौन बताता है, एक्सेलरेशन बताता है। अगर आपकी गाड़ी, गाड़ी एक्सेलरेट कर रही है, गाड़ी एक्सेलरेट कर रही है मतलब वो धीरे धीरे अपनी वेलोसिटी को बढ़ाते जाएगी और हर एक सेकेंड में अलग अलग डिस्टेंस कवर करेगी। अगर वही गाड़ी एक्सेलरेट नहीं कर रही है तो वो हर एक सेकेंड में अपनी स्पीड जितना या वेलोसिटी जितना डिस्टेंस कवर करती जाएगी। लेकिन एक्सेलरेशन आएगा कहां से? हमारे पास इस गाड़ी में एक्सेलरेशन आया कहां से, हमें यह समझना जरूरी है। अब ये सोचो, what makes a body go faster और स्लोअर। ये तो समझ गया फास्टर और स्लोअर कैसे करना है। फास्टर और स्लोअर एक्सेलरेशन से पता चलेगा कि भाई अगर बॉडी एक्सेलरेट कर रही है तो वो अपनी स्पीड बढ़ाएगी, एक लेवल तक बढ़ाएगी, हमें वो पता चल जाएगा कि कितनी वेलोसिटी। लेकिन यहाँ कहां से रहा है, वो बॉडी फास्ट हो क्यों रही है, उसका तो कोई रीजन होना चाहिए। हम कैसे बोल दें कि यार कोई बॉडी फास्ट है कि स्लो है, राइट? तो हमें ये चीज पता होनी चाहिए कि what makes a body go faster और स्लोअर। अब देखो भाई, ये बहुत परेशान है, इसकी गाड़ी खराब है। ये बोलता है भाई मेरी गाड़ी चल नहीं रही है, मुझे चलना, मैं सब कुछ ट्राई करके थक चुका हूं, ठीक है। फिर एक आदमी बोलता है एक काम करते हैं, मैं नीचे उतरता हूं और तुम्हारी गाड़ी को धक्का लगाता हूं। पुश, सिंपल, बहुत सिंपल है, इसको धक्का लगाते हैं। इसने इसको धक्का लगाया, थोड़ी धक्का लगाया, धीरे धीरे धीरे, और गाड़ी चालू हो गई। अब गाड़ी चालू हो गई, गाड़ी मूव करने लगी। अब देखते हैं हुआ क्या। जब ये गाड़ी बिल्कुल नहीं मूव हो रही है तो ये कितना डिस्टेंस कवर कर रही है हर सेकंड में? जीरो। क्योंकि ये डिस्टेंस जीरो मीटर्स कवर कर रही है तो इसकी वेलोसिटी कितनी हो गई? जीरो मीटर पर सेकंड। उसके बाद में जब इसमें धक्का लगा, अब ये गाड़ी धीरे धीरे अपनी स्पीड और वेलोसिटी को बढ़ाती हुई जाएगी और अलग अलग सेकंड में हमने जो देखा था अलग अलग डिस्टेंस को कवर करेगी, 3 metres, 6 metres, 9 metres. Same होगा ऐसे कोई गारंटी नहीं है। चलो 5 मीटर कवर कर लो, 15 कवर कर लो, 25 कवर कर लो। लेकिन ये कौन डिसाइड करेगा कि मैं 3 6 9 करूंगा या 5 15 25 करूंगा? ये डिसाइड करेगा हमारा यहां का पुश।
हाँ, लेकिन लाइफ टाइम धक्का नहीं मारना है, लाइफ टाइम धक्का नहीं मारना है। जब गाड़ी चालू हो जाएगी तो गाड़ी के अंदर का इंजन वो काम करेगा, वो इंजन ये करेगा कि जो पुश बाहर से मिल रहा था अब वो खुद देगा, और वो जितना पुश देगा वो डिसाइड करेगा कि मैं फर्स्ट सेकंड में 3 मीटर कवर करता हूं कि 5 सेकंड, सेकंड सेकंड में 6 मीटर कवर करता हूं कि 15, और लास्ट में 9 मीटर कवर करता हूं कि 25। तो हमें कौन ये हेल्प कर रहा है? हमें फोर्स ये हेल्प कर रहा है। फोर्स ये बता रहा है कि सिंपल, अगर फिर से यार हमें डेफिनेशन में नहीं जाना है, हमें नाइन्थ में नहीं जाना है, वापस टेंथ में नहीं जाना है, हमें नहीं सीखना है फोर्स का डेफिनेशन क्या होता है, हमें सिंपल समझना है। Force is the reason for the acceleration. अगर फोर्स नहीं होगा तो एक्सेलरेशन नहीं होगा। और हमने सिंपल देख लिया, जब ये बेचारा बहुत कोशिश कर रहा था कुछ नहीं कर पाया, जब आपने फोर्स लगाई गाड़ी पे तब ये चलने लगी। तो यार एक्सेलरेटर तो वहां भी बैठ के दबा रहा था वो, लेकिन कुछ नहीं हुआ, क्योंकि एक्सेलरेटर जब वो दबा रहा है अभी तो इंजन काम ही नहीं कर रहा, फोर्स लगाने के लिए कोई ऑप्शन ही नहीं है उसके पास में। जब उसने इसको मैनुअल फोर्स लगाया है तब ये गाड़ी चलना चालू हुई है, उसका इंजन स्टार्ट हुआ है, तब वो एक्सेलरेटर दबाएगा तो गाड़ी खुद अपने इंजन से वो फोर्स निकाल के देगी जिससे ये एक्सेलरेट करेगा। बट एक सवाल रह जाता ना, इतनी सारी कहानी जो की, हमें ये कहां पता कि फोर्स आया कहां से? सिर्फ उस आदमी का नहीं जो उतर के चला गया, धक्का मार के चला गया, वो सारी चीजें, वो सारे केसेस जो आप सोच सकते हो, जो आप समझ सकते हो, जो आप देखते हो, सारी जगह पे फोर्स आ कहां से रहा है। अब ये कहानी जो है, ये कहानी हम सीखेंगे अपने अगले वीडियो में, जो हमें बताएगी कि ये फोर्स आया कहां से। Thank you.